दोस्तों, कैसे आप लोग? आपकी CTET की पढ़ाई बेहतर चल रही होगी और दिन प्रतिदिन आप उसमें लगातार इजाफा कर रहे होंगे। तो मैंने भी आपके लिए ऑनलाइन क्लासेस शुरू कर दी है। तो प्रश्न उठता है कि आप मेरी ऑनलाइन क्लासेज क्यों ज्वाइन करें। अच्छा, इस चीज़ को जानने के लिए आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। हो सकता है यह वीडियो आपके काम का हो और हो सकता है इस मेरे वीडियो से या आप मेरे साथ जुड़कर आप आसानी से CTET क्वालिफाई हो जाए। तो सबसे पहले हम CTET क्वालिफाई कैसे करेंगे, कैसे हम पढ़ाएंगे आपको या आप मुझसे जुड़कर कैसे पढ़ेंगे, इस बात को भी आप समझ लीजिए या मेरे साथ इस बात को भी आप जान जाइए। देखिए, CTET और UPTET में एक छोटा सा अंतर है। अगर CTET आप क्वालिफाई करते हैं तो सात वर्षों के लिए वैलिड होगा, जबकि UPTET जो है वो पांच वर्षों के लिए वैलिड होगा। CTET पूरे आ, इंडिया के अंदर जितने भी स्टेट हैं, किसी भी स्टेट में यदि आप एलिजिबल हैं, CTET क्वालिफाई हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं। जबकि UPTET अगर आप क्वालिफाई हैं तो केवल पांच वर्षों के लिए, और यूपी के अंदर यदि ऐसी कोई वैकेंसी आती है जिसके अंदर UPTET मान्य है तभी या आप एलिजिबल होते हैं, तभी आप उस भर्ती परीक्षा में सम्मिलित हो पाते हैं। जबकि CTET क्वालिफाई होने के बाद आप UPTET का भी स्थान ले सकते हैं। साथ ही साथ देश के अंदर और जो बड़ी भर्तियां आती हैं जैसे डीएसएसबी, केवीएस और नवोदय विद्यालय, इस तरह की जो भर्ती प्रक्रिया आती हैं, सैनिक स्कूल, इन सभी स्कूलों में भी आप आवेदन कर सकते हैं या आवेदन करने के लिए पात्र हो जाते हैं। तो इसलिए CTET आप सभी के लिए बेहतर है और यह CTET पूरे देश में जो परीक्षा आयोजित की जाती है। लेकिन इसको पास कैसे किया जाए, CTET को क्रैक कैसे किया जाए, इस बात को हम समझने का प्रयास करते हैं। तो सबसे पहला जो टॉपिक उठता है वो उठाते हैं हम गणित। तो गणित आप जानते रहिएगा, गणित चाहे UPTET की दृष्टिकोण से देखा जाए, CTET की दृष्टिकोण से देखा जाए, गणित एक अहम निर्णायक मोड़ होता है या गणित एक ऐसा विषय है या एक ऐसा खंड है। अगर हम प्राथमिक स्तर की बात करें, प्राथमिक CTET की बात करें तो यह एक से पांच तक की, एक से अगर पांच तक की CTET की अगर हम बात करते हैं तो कहीं ना कहीं गणित का रोल अहम हो जाता है या गणित का अहम योगदान सामने आता है। तो गणित अगर UPTET के दृष्टिकोण देखा जाए, अगर गणित को हम दो तरीके से पढ़ते हैं जैसा कि और कोचिंगों में पढ़ाया जाता है, तो अगर UPTET, अगर यही गणित हम UPTET में अगर पढ़ते हैं तो ऐसे छात्र जिनका गणित कमजोर होता है, जिनको गणित से डर लगता है, वह गणित से लगातार डरते हैं, क्योंकि UPTET में पूरा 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 फॉर्मूले पे आधारित मैथमेटिक्स होती है। मतलब वहां पे ऐसे अभ्यर्थी जिनकी गणित में वीक है, या ऐसे अभ्यर्थी जिनकी गणित में पकड़ कमजोर है, उनके लिए UPTET में तीस में पच्चीस करना बेहद मुश्किल हो जाता है और उसके लिए वो लगातार मेहनत करते हैं, फ्रस्ट्रेट भी हो जाते हैं। उसी की तुलना अब हम CTET के साथ करते हैं। तो CTET की जो गणित है, CTET की जो गणित है, CTET की गणित एकदम आसान होती है। यदि आपको अभी तक गणित नहीं आ रही थी या आप गणित नहीं सीख पा रहे थे या गणित में आपको समस्या हो रही थी या आप बायो ग्रुप से थे या आप गणित को समझते तो थे लेकिन उसे जब सॉल्व करना होता आपको समस्या होती थी। तो सीटेट में देखते हैं, सीटेट की गणित में दो खंड हो जाते हैं। 15 नंबर की मैथमेटिक्स सवाल आते हैं, 15 नंबर की थियरी हो जाती है जिसे हम गणित का शिक्षा शास्त्र कहते हैं। और ये जो 15 नंबर के शुरुआत के होते हैं यह एकदम सरल प्रश्न होते हैं, माने गणित के नॉर्मल प्रश्न पूछे जाते हैं जितना कि आपको पहले से पता होता है, जोड़ घटाना, गुणा भाग, भिन्न, लस मस और अनुपात, समानुपात, वर्गमूल, घनमूल, छोटे छोटे प्रश्न होते हैं जो आसानी से आप इन आगामी कुछ समय में आप सीख सकते हैं मेरे साथ जुड़कर। मतलब इस 15 में आप आसानी से 12 नंबर कर सकते हैं। और इस 15 में, अगर इस 15 की बात करें हम, यहां 12 कर सकते हैं। इस 15 में भी आप, आप अगर लगातार क्लासेस करेंगे और आप मेरे द्वारा बताए गए मार्गदर्शन पर चलेंगे, मैं बताऊंगा अभी कैसे पढ़ना है, तो यहां भी आप 15 में 13 करके मतलब आसानी से, यदि आपको गणित नहीं आती या गणित आपका वीक है तो भी आप आसानी से 25 नंबर या 25 प्लस गणित में स्कोर कर सकते हैं। किस कंडीशन में? यदि यह कंडीशन होती है, यदि आपको गणित नहीं आती या गणित समझ में नहीं आता, उस कंडीशन में आप कितना कर सकते हैं, बारह तेरह मतलब 25, गणित में 25 नंबर आप आसानी से कर सकते हैं। जबकि अब UPTET की बात करें, UPTET भी उतना टफ नहीं जितना हम अब सोचते हैं, लेकिन UPTET बायो ग्रुप के अभ्यर्थी या जिनकी गणित वीक है या जिनको गणित में समस्या होती है, उनके लिए UPTET की गणित एक टेढ़ी खीर जैसा प्रतीत होती है। हो सकता है मुझे सरल लगे, आपको सरल लगे, लेकिन उन अभ्यर्थियों को जिनको गणित विषय नहीं रहा है उनके लिए यह गणित एक समस्या का विषय बन जाता है। इसलिए आप, इसलिए उनके लिए यहाँ इस 30 नंबर के प्रश्नों में कभी-कभी 20 अंक तक पहुंचना के लिए, पहुंचने के लिए कड़ी मेहनत करनी पड़ती है, जबकि उसका यहाँ पे 20% ही अगर मेहनत करते हैं तो आसानी से 25 नंबर तक पहुंच सकते हैं। क्योंकि यहां भी मैं पहुंचा सकता हूं, यहां पे मेहनत किया जा सकता है, अच्छे तरीके से पढ़ाया समझाया जाए तो गणित में यहां भी स्कोर हो सकता है, लेकिन यहां आपको मेहनत ज्यादा करनी है और यहां पे आपको मेहनत कम करनी है। इसलिए आपको UPTET की अपेक्षा CTET में गणित एक बेहतर विकल्प है। जिस समय आपको गणित से भागते हैं या गणित आपके रुझान विषयों में, पसंदीदा विषयों में नहीं सम्मिलित होता है, उस समय आपके लिए CTET की गणित काफी महत्वपूर्ण हो जाएगी और काफी उपयोगी हो जाएगी। और साथ ही साथ अन्य विषय की भी चर्चा करते हैं। और हाँ, यदि आपको वास्तव में इस 30 में 25 से ज्यादा गणित में लाना है तो साथ ही साथ आपको मेरी ऑनलाइन क्लास ज्वाइन करनी है। ऑनलाइन क्लास ज्वाइन कर लेते हैं तो उसके लिए हम बताएंगे आपको क्या है। वैसे तो six three zero six three double four three six seven पर, थ्री सिक्स सेवन पर आप व्हाट्सएप करिएगा, join CTET, join ज्वाइन सीटेट लिख के आप मैसेज कर दीजिएगा, व्हाट्सएप कर दीजिएगा, आप, आप वहां जुड़ जाएंगे। और साथ ही अब हम आगे बात करते हैं कि गणित के साथ साथ अगर आप ऑनलाइन क्लास नहीं ज्वाइन कर सकते हैं फिर भी आपके लिए विकल्प है। आप क्या करेंगे, और ज्वाइन करते तो भी दोनों कंडीशन में आपको भी तीन किताबें और लेनी है। वो किताबें कौन सी है, देखिए यह है गणित का जादू, ये एनसीईआरटी किताब है कक्षा तीन की, यह आपको खरीदनी है। देखिए यह मार्केट में आपके यहाँ मिल जाएगी, नहीं मिलेगी या मैं ये पीडीएफ फाइल उपलब्ध करा दूंगा, यह पीडीएफ फाइल मेरे टेलीग्राम चैनल पे उपलब्ध हो जाएगा और जल्द ही durgesh sir डॉट कॉम मेरी वेबसाइट पर भी ये उपलब्ध होगा। फिर आगे देखते हैं, ये कक्षा चार की, ये भी गणित है, गणित का जादू, ये भी एनसीईआरटी की किताब है, कक्षा चार की ये, यह है आपकी कक्षा चार की गणित है। फिर आपको एक किताब और लेनी है, ये गणित, ये गणित है कक्षा पांच की, ये कक्षा पांच की गणित है। यह किताब आपको इसकी मैथमेटिक्स पूरी तरह से एक बार सॉल्व कर लेनी है, बहुत ही आसान है और साथ ही साथ इसके क्रियाकलाप को विशेष तौर पर ध्यान देना है। मैं इसको बताऊंगा, मैं इसकी वीडियोज भी आपको उपलब्ध कराऊंगा, लेकिन यह आप जरूर खरीद लीजिएगा, नहीं मिलता तो पीडीएफ फॉर्म के रूप में। यदि आप नोट्स लेना चाहते हैं तो। अब हम आते हैं अगले विषय पे बढ़ते हैं कि आगे विषय पे क्या-क्या चीजें हो सकती हैं। अब गणित के आगे जो अगला विषय होता है, जो हमें चुनौतियों भरा होता है, जो चुनौती पेश करता है, वह है आपका पर्यावरण। अब पर्यावरण के विषय में हम बात करते हैं। पर्यावरण तो वास्तव में, अब हम पर्यावरण की यदि बात करें तो पर्यावरण में भी दो खंड लेते हैं, एक हम UPTET की तरफ अग्रसर होते हैं, एक CTET की तरफ अग्रसर होते हैं। तो UPTET के बारे में पहले देख लेते हैं। UPTET का जो पर्यावरण होता है, इसका जो सिलेबस होता है वह काफी ब्रॉड होता है। UPTET का पर्यावरण का सिलेबस काफी ब्रॉड होता है और ज्यादातर परीक्षाओं में जितनी बार हुए एक क्वेश्चन प्रतिवर्ष आउट ऑफ सिलेबस भी रहता है। जैसे इस बार भी था, आपने देखा होगा, पिछली बार भी था, हर बार एक आध क्वेश्चन पर्यावरण का आउट ऑफ सिलेबस होता है। इसका सिलेबस काफी बड़ा है, इसलिए इसके इस 30 प्रश्नों की सीरीज में, 30 प्रश्नों की सीरीज में हमें 30 में 25 पाने के लिए काफी मेहनत करनी पड़ती है। जबकि उसी की अपेक्षा यदि हम CTET, अगर CTET की बात करें, यह भी दोनों, क्योंकि दोनों जो प्रश्न है ये 30-30 मार्क के ही होंगे, यहां भी और यहां भी 30-30 नंबर के ही होंगे। लेकिन इसमें क्या है, यहां दो खंड हो जाते हैं। 30 में क्या हो जाता है, 15 मार्क्स और 15, यहां 15 जो पर्यावरण की है, पर्यावरण के प्रश्न आएंगे और यहां 15 नंबर जो है वो आपका पर्यावरण का शिक्षा साथ। लेकिन जो यहां पर्यावरण के प्रश्न होते हैं वह पर्यावरण संबंधित न होकर वह प्रेजेंट ऑफ माइंड के ऊपर होते हैं। वह प्रश्न वह प्रश्न आप थोड़ी सी मेहनत करेंगे, मेरे साथ जुड़े रहेंगे तो मेरे साथ जुड़कर आप आसानी से यह 15 के 15 और यह 15 के 15 पूरे सही कर सकते हैं। लेकिन हो सकता है एग्जामिनेशन प्रेशर में आपसे गलतियां हो जाए, आपसे दिक्कत हो जाए, तो किसी न ओवरऑल में आप किसी न किसी कंडीशन में आप प्लस पच्चीस या पच्चीस प्लस आसानी से पहुंच सकते हैं। लेकिन इसके लिए मेहनत करनी होगी, ऐसा नहीं है कि आसानी से पहुंच जाएंगे। इसके लिए आपको दोनों के लिए प्रैक्टिस जरूरी है। प्रैक्टिस के साथ साथ आप मेरे द्वारा दिए गए कुछ निर्देश जो हम आपको लगातार गाइड करते रहेंगे, और साथ ही साथ यदि आप हमसे जुड़ते हैं तो भी, नहीं जुड़कर पढ़ना चाहते हैं, आप स्वतंत्र रूप से पढ़ना चाहते हैं तो भी आप क्वालिफाई कर सकते हैं, क्योंकि इसके लिए मार्केट में भी कोई ऐसी किताब नहीं है जो आ, मार्केट में UPTET की भांति बिकती है, CTET के लिए क्वालिफाई करा दे। और साथ ही साथ कोई भी कोचिंग संस्थान ऐसी नहीं है जो आपको प्रॉपर CTET के लिए पर्यावरण पढ़ाए, क्योंकि वो पर्यावरण के दिए गए सिलेबस की व्याख्या करते हैं और वह UPTET के सिलेबस की व्याख्या करते हैं, न कि वह CTET की। और जब प्रश्न आता है, अब मैं पेपर भी डेली प्रतिदिन सॉल्व कराऊंगा, तो पेपर भी जब सॉल्व करेंगे तो लगता है कि ये तो सब एकदम अलग आता है, इसलिए हमें पढ़ना भी है एकदम अलग, जैसा कि परीक्षा में प्रश्न आता है। अब ये तो हो गई पर्यावरण की बात। अगर आप हमसे जुड़ते हैं, नहीं भी जुड़ते हैं, फिर भी आपको तीन किताबें खरीद के एक बार पूरी पढ़नी होगी, और अगर जुड़ भी जाते हैं तब भी वह किताबें आपको खरीद कर पढ़नी है। नोट्स के लिए चक्कर ना पड़ेगा, क्योंकि नोट्स से क्वेश्चन आपके एक भी नहीं आएंगे। किसमें? CTET में। CTET में जो भी क्वेश्चन आएंगे वह प्रेजेंट ऑफ माइंड के ऊपर आएंगे, जो आपको समझने हैं। देखिए तीन किताबें, लेकिन प्रेजेंट है मेरे पास इस समय बस दो ही किताबें, एक किताबें भी मिल नहीं रही है, जैसे मिलेगी हम आपको उसकी भी दर्शन करा देंगे। एक है आसपास के नाम से आती है पर्यावरण अध्ययन, जिसे हम ईवीएस कहते हैं। यह है कक्षा चार की, देख लीजिए ये एनसीईआरटी की किताब है, कक्षा चार की आसपास के नाम से आती है। इन सभी के पीडीएफ हम आपको उपलब्ध करा देंगे, इसको देख लीजिए आप अच्छे से, ठीक। फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग, फिर आते हैं कक्षा पांच का। ये कक्षा पांच का भी आसपास है। यह किताबें आप पूरा पढ़ लीजिएगा। एक किताब पढ़ने में आपको चार से पांच दिन लगेगा, तो पांच या पंद्रह दिन में जब इस किताब को पढ़ेंगे, प्रीवियस ईयर के पेपर सॉल्व करेंगे, तो आपको काफी मदद मिलेगी। इतनी मदद मिलेगी जितना हम आप समझ नहीं सकते। मार्केट में कोई ऐसी किताब नहीं जितनी मदद ये कर सके, उतनी इसके अलावा कोई किताब मदद कर दे। अगर ये किताबें आपको मिल जाती है दी बेस्ट, नहीं मिलती है पीडीएफ फॉर्म में हम आपको उपलब्ध कराएंगे। यदि आप ऑनलाइन जुड़े तो भी, नहीं जुड़े हैं तो भी, लेकिन हाँ नोट्स का कोई मतलब नहीं है। इस किताब के बाद बाकी प्रश्नों को सॉल्व करने के बाद आप खुद अपने आप में कॉन्फिडेंस लेवल आपका महसूस करेंगे कि वास्तव में आपने कुछ बेहतर किया। फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग, तो अगली जो चुनौती हमारे सामने ये था पर्यावरण के बारे में। हाँ, यदि आप ऑनलाइन क्लास हमारे यहाँ जुड़ना चाहते हैं, यदि आप जुड़कर पढ़ना चाहते हैं तो six three zero six three double four three six seven, six three zero six three double four three six seven पर आप ज्वाइन CTET लिख के भेज दीजिएगा, बाकी नोटिफिकेशन मिल जाएगी। मैं अंत तक ये बताऊंगा कि जुड़ने से आपको क्या फायदे हैं, क्या नुकसान, क्या आपको वास्तव में मेरे साथ जुड़कर पढ़ना चाहिए अथवा नहीं। अब आगे देखते हैं हम लोग। ऐसे डिस्क्रिप्शन में भी वीडियो के आपको मोबाइल नंबर और Telegram के लिंक और Facebook page के लिंक आपको उपलब्ध है। अगला आता है बाल विकास।
जिसे बाल विकास के साथ साथ हम बाल मनोविज्ञान के रूप में भी देखते हैं। यह वास्तव में अगर इसका क्षेत्र देखा जाए यह भी 30 नंबर का आता है। तो कहेंगे सर अब उल्टा क्यों चल रहे हैं, क्योंकि मेरा कॉन्सेप्ट ये है कि मुझे आपको यह समझाना है कि किस सब्जेक्ट का कितना कितना रोल होगा या कौन सा सब्जेक्ट आपके लिए किस प्रकार से क्या योगदान दे सकता है, या आपके पास जो लैंग्वेज है लैंग्वेज के भी क्या। अब बाल विकास 30 नंबर के आएंगे, ठीक। अब हम देखते हैं इसको भी दो कैटेगराइज करते हैं, दो पार्ट में इसे डिवाइड करते हैं। एक तरफ हो जाएगा ये यूपीटीटी, दूसरी तरफ सीटीईटी, जिसे हम CTET के नाम से जानते हैं। अब यूपीटीटी सीटीईटी में क्या है, यूपीटीटी में ये मात्र पूरा पूरा 30 नंबर के सीधे सीधे प्रश्न पूछे जाते हैं, जिसके लिए आपको अधिक तैयारी और अधिक याद करने की जरूरत पड़ेगी। उसी के साथ साथ CTET की बात करें, CTET में वास्तव में बाल विकास में भी दो पार्ट होते हैं। पहला पार्ट 15 नंबर का बाल विकास के प्रश्न, फिर अगले जो 15 नंबर है यह क्या होते हैं, उससे जुड़े हुए एक विद्यार्थी का एक कक्षा में, एक अध्यापक का कक्षा में किस प्रकार क्या संबंध, माने 15 नंबर के प्रश्न आएंगे, 15 नंबर के बाल विकास शिक्षा शास्त्र रहेगी। लेकिन साथ ही साथ, लेकिन साथ ही साथ इस बाल विकास का इस 15 नंबर की श्रेणी में देखिए 15 नंबर ये हो गया आपका सीडीपी, फिर 15 नंबर ईवीएस, फिर 15 नंबर मैथ, फिर 15 नंबर मान लीजिए हिंदी या आ, आप लैंग्वेज जो भी रखें, या लैंग्वेज फर्स्ट की लिख देते हैं सीधा लैंग्वेज फर्स्ट, फिर 15 नंबर लैंग्वेज सेकंड। मतलब इस समय इसका, इस CTET में इसका जो रोल हो जाता है ये पंद्रह पचे पचहत्तर प्लस पंद्रह नब्बे, वास्तव में बाल विकास का जो पोर्शन है अकेले नब्बे मार्क्स का है। मतलब कि यह अकेले नब्बे नंबर का है। कितने नंबर का? नब्बे नंबर का। वास्तव में देखने में हमें लगता है यह मात्र तीस नंबर का है, लेकिन कैसे पंद्रह नंबर की सीडीपी, सीडीपी मतलब बाल विकास में बाल विकास का शिक्षा शास्त्र, पर्यावरण का शिक्षा शास्त्र, गणित का शिक्षा शास्त्र, लैंग्वेज फर्स्ट शिक्षण विधि गणित की सेकंड पेपर, गणित में जैसे अगर हिंदी रखा आप हिंदी, अंग्रेजी रखा अंग्रेजी, मतलब 20 लैंग्वेज में जो भी रखेंगे उसकी भी पेडालॉजी, मतलब उसकी भी आपको जो बाल विकास है उसका शिक्षा शास्त्र वो भी पढ़ना है। लैंग्वेज सेकंड मतलब सभी पेपर में पंद्रह पंद्रह नंबर का जो पेडालॉजी है, मतलब जो आपकी शिक्षा शास्त्र है वो पंद्रह पचे पचहत्तर प्लस पंद्रह ये माने बाल विकास का जो क्षेत्र है वह नब्बे मार्क्स का है। माने यह बाल विकास या बाल विकास यह निर्धारित कर देगी कि वास्तव में आप सफल होंगे या नहीं। कहने का मतलब यह नब्बे नंबर अकेले है जो आपको क्वालिफाई कराता है। क्या करता है? जो क्वालिफाई कराता है। इसके लिए आप हमारे टीम में दो बड़े धुरंधर आ गए हैं, दो बड़े धुरंधर। एक धुरंधर को आज मैंने वीडियो डाली, आज उनका पहला दिन था इसलिए उनको थोड़ी समस्या हुई, जबकि jyoti mam jyoti mam की वो दोनों एक दूसरे कंपटीटर हैं। कहने का मतलब कंपटीटर का मतलब पढ़ाने के मामले में वह एक दूसरे को नॉलेज के बारे में वह बेहतर है। दोनों एमएड गोल्ड मेडलिस्ट हैं। आप jyoti mam को आप जानते हैं, jyoti mam भी आपको ऑनलाइन पूरा पढ़ाएंगी और साथ ही साथ आनंद सर आज से शुरू कर दिए हैं, वो भी आनंद सर भी पढ़ाएंगे। और मतलब एक मैम और एक सर मिलके, दोनों लोग मिलकर इस 90 नंबर की आपको बेहतर तरीके से रणनीति के साथ तैयारी कराएंगे। उनका उद्देश्य है CTET के साथ साथ आप केवीएस, डीएसएसबी आदि जो बड़ी परीक्षा होती है सेंट्रल की, उसके लिए आप पूरी तरह से योग्य हो जाए, उनका सबसे पहला टारगेट है। इसलिए यह 90 नंबर, क्योंकि आप ये भी जानते होंगे 150 में 90 नंबर ही क्वालिफाई है। किसके लिए क्वालिफाई है? जनरल कैटेगरी के लिए, माने जनरल एसटी ओबीसी कुछ भी हो, यदि हम 90 मार्क्स CTET में लेते हैं, पा जाते हैं या आपको प्राप्त होते हैं, तो ऑलरेडी आप क्वालिफाई हो जाते हैं। किससे? मात्र मात्र एक सब्जेक्ट बाल विकास से, केवल सीडीपी से। लेकिन यह सीडीपी कैसे पढ़ना है, या किसी किताब में, या जो किताबें मार्केट में चल रही हैं या जो नोट्स आपको मिल रहे हैं, इससे पढ़कर आप वास्तव में 90 नंबर नहीं कर पाएंगे, क्योंकि इस 90 नंबर के लिए आपको एक बेहतर रणनीति की जरूरत पड़ेगी। वह रणनीति कैसे बनेगी मैं आपको बताते हुए चल रहा हूं और आगे भी मैं आपको रणनीति बता रहा हूं। हो सकता है बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी या बहुत सारे ऐसे यूट्यूबर होंगे जो यह रणनीति खुद हमसे कॉपी करेंगे और अपने यहाँ ले जाएंगे, लेकिन मुझे इस बात से खुशी होगी कि एक अच्छे रणनीति के साथ आपकी अध्ययन अध्यापन प्रक्रिया संपन्न हो, वो मेरे लिए सबसे बड़ी बात होगी। वास्तव में यह एनालिसिस मैंने आपके लिए दिन रात एक करके किया ताकि आप कैसे सफल हो। लेकिन आगे क्या करना है, अब आगे हम लोग देखते हैं। तो 90 नंबर या बाल विकास समझ लीजिएगा, यह बाल विकास आपके लिए कितना उपयोगी है और खासकर CTET के लिए। और अगर यहाँ CTET के लिए अगर बाल विकास आप बेहतर तैयार कर लेते हैं, UPTET के 30 नंबर और साथ ही साथ सुपर टेट के भी 30 नंबर आप बेहतरीन तरीके से सेव कर लेंगे, बचा लेंगे, क्योंकि इस बार CTET में आपको पढ़ने के लिए समय काफी लंबा या ज्यादा मिला है। अब आगे आते हैं, अब अगले चरण की बात करते हैं। अब हम लोग को देखना है लैंग्वेज फर्स्ट और लैंग्वेज सेकंड। लैंग्वेज फर्स्ट और लैंग्वेज सेकंड के जानने से पहले मैं उसको लास्ट में बताऊंगा, पहले मैं ये बता देता हूं अब ऑनलाइन क्लास ज्वाइन करेंगे तो आपको क्या-क्या फायदे होंगे। सबसे पहली बात, आप सबसे पहली बात तो मैं पूरी बात आपको समझा देता हूं कि मेरी ऑनलाइन क्लास ज्वाइन करने से आपको क्या-क्या फायदे होंगे। पहली चीज, जैसे कोई भी व्यक्ति अगर अन्य किसी स्थान पे आप कोचिंग करने जाते हैं या किसी संस्थान में कोचिंग करने जाते हैं तो एक रूपरेखा मैं समझा रहा हूं CTET की भांति। जैसे यदि कोई महिला या कोई पुरुष को CTET ही कोचिंग करना है, मान लीजिए यह कोचिंग संस्थान है, यहाँ पे कोई कोचिंग संस्थान है, यह संस्थान उसके घर से 30 किलोमीटर की दूरी पर है, 30-20 जो भी हो, लेकिन 30 किलोमीटर में वह बाई रोड बाई रोड 25 किलोमीटर और 5 किलोमीटर उसका गांव में है, तो बेचारा यहां से साइकिल से यहां तक आएगा, तो यहां से यहां तक आने में साइकिल से मतलब 30 मिनट लगे। फिर उसने गाड़ी का इंतजार किया, गाड़ी मिली, फिर गाड़ी इंतजार करने के बाद फिर बंदा यहां पहुंचा, मतलब यहां से यहां तक पहुंचने में भी उसे 30 मिनट लगे गाड़ी से।
तो 30 30 60 लगभग 10 मिनट मानता है 60 मिनट का समय उसे लगा जाने में और 60 मिनट का समय उसे यहां से यहां तक आने में, माने एक घंटे का समय उसे लगेगा। और वह कोचिंग से समय जाने से पूर्व चलेगा, मतलब कि, कि कहीं कोचिंग स्टार्ट ना हो जाए, माने वो डेली का 2 से 3 घंटा उसे कोचिंग के अलावा घर से समय व्यतीत करना पड़ेगा, प्लस 3 घंटे की वो क्लासेस करेगा। तो छह घंटे पढ़ने के बाद जब वो घर पे जाएगा क्या रिवीजन कर पाएगा, क्योंकि वो पहले से थका हुआ है। एक बात, दूसरी बात, वह जितना किराया देगा, किराया भी देगा और पता नहीं वहां पे बेहतर टीचर कलेक्शन है भी या नहीं, या वह सीटेट की भांति पढ़ा रहे हैं भी या नहीं। तो इन सभी बातों के साथ यदि वह डेली का चालीस रुपए जाने का, चालीस रुपए आने का, अस्सी रुपया किराया दिया, हमने पचास माना तो डेढ़ हजार रुपये महीने किराया, तीन महीने की बैच चली तो पंद्रह या पैंतालीस सौ रुपया उसने केवल और केवल किराए में खर्च कर दिए। और एक बात और, किराए के साथ साथ यदि किसी दिन किसी दिन वो घर से कोचिंग के लिए निकला और तबीयत नहीं सही नहीं थी तो उस दिन कोचिंग नहीं गया, या शादी नहीं थी तो उस दिन का जो पढ़ाया गया वह तो छोड़ गया। क्या अगले दिन अध्यापक आपको पुनः पढ़ाएंगे? नहीं पढ़ाएंगे। इसके लिए क्या है, अब उसके लिए क्या करना होगा, अब मेरी ऑनलाइन क्लास अगर आप ज्वाइन कर लेते हैं ऑनलाइन क्लास, तो घर बैठे जैसे आपका जो समय बीता तीन घंटे जाने का वो समय नहीं लगेगा। अब ऑनलाइन अगर आप क्लास ज्वाइन करते हैं घर बैठे आपको संपूर्ण CTET की संपूर्ण क्लासेज आपको घर पे मिल जाएंगी। पहली बात। एक बात, आपका समय बच जाएगा। जो तीन घंटे आप जाने में तीन घंटे आने में लगाते थे, डेढ़ घंटे मतलब तीन घंटे जो आपका परिवहन में खर्च होता था वो तीन घंटे की आप क्लास पूरी ले लेंगे तो तीन घंटे आपको रिवीजन करने के लिए सेफ बच जाएंगे। दूसरी बात, जो आपका पैसा व्यय होता था वो आपका पैसा जितने में आप किराया देते थे उससे कम में आप ये पूरा कोर्स कर लेंगे। दूसरी बात, यदि किसी दिन आपकी तबीयत खराब हो जाती थी, कोचिंग संस्थान पर नहीं पहुंच पाते थे, लेकिन अगर ऑनलाइन है, अचानक आपकी शादी में है या कहीं व्यस्त है, तबीयत खराब है, तो अचानक आपको लगता है कि रात में आपको पढ़ना है, तो रात में जैसे मोबाइल को क्लिक करेंगे मेरी क्लासेज शुरू हो गई। और एक बात, यदि कोई क्लास आपको समझ में नहीं आई तो ऑनलाइन क्लास में आप जब चाहें दोबारा क्लिक करके आप मेरी मैथ की वीडियो एक से दस बार देख सकते हैं, जबकि ऑफलाइन क्लासेज में केवल क्वेश्चन को ही एक से दो बार बताया जा सकता है। ऐसा नहीं है कि किसी व्यक्ति या व्यक्ति विशेष कारण पूरी क्लास को, एक ही क्लास को कई दिन तक लगातार पढ़ाया जाए, ऐसा संभव नहीं है। जबकि ऑनलाइन में आप घर बैठे जितनी बार चाहें उतनी बार आप पढ़ सकते हैं। दूसरी बात, आपका दूसरा फायदा क्या है? एक फायदा यह है कि आपका एग्जाम होना है सात जुलाई को। कितने तारीख को? सात जुलाई को आपकी परीक्षा होनी है। तो सात जुलाई को होनी है तो अभी पढ़ने का जो प्रेशर है वो थोड़ा सा कम होता है। आपको लगता है पांच महीने हैं अभी, तो हम आप जब पढ़ना शुरू करते हैं तो जो कोचिंग ज्वाइन करेंगे वो ढाई महीने की कोचिंग होगी। ढाई महीने के बाद आप क्या करेंगे, कोचिंग फीस खत्म, आप घर आ जाएंगे। तो फिर तैयारी क्या होती है, थोड़ी सी रुक जाती है और पुनः अगले के लिए आपको दोबारा पेमेंट करने पड़ते हैं। जबकि आप अगर हमारे यहाँ ऑनलाइन क्लास ज्वाइन करते हैं, बेशक ये ऑनलाइन क्लासेज जो आपको मैं पढ़ाऊंगा ये दो से ढाई महीने में कोर्स खत्म हो जाएगा, लेकिन वह सारी वीडियोज और आपकी कुछ क्लासेज ऐसे रहेंगी जो रेगुलर मिलती रहेंगी। मतलब अगर आपकी क्लासेज पूरी खत्म हो चुकी है फिर भी वो वीडियोज आपके पास पड़े रहेंगे, उस वीडियो को आप दोबारा तब तक देख सकते हैं जब तक कि परीक्षाएं संपन्न हो जाए। मतलब वो सारी वीडियोज आपके पास सात जुलाई तक सेव रहेंगे। सात जुलाई के बाद वो अपने आप उस वेबसाइट से डिलीट हो जाएंगे या हट जाएंगे, लेकिन सात जुलाई तक आप उसे चाहें एक बार आपने पूरी क्लास ले ली, आपका फीस वसूल हो गया, लेकिन उसके बाद आप उसका दोबारा इस्तेमाल कर सकते हैं। आप अपने उसी यूआरएल एड्रेस पे आप दोबारा उसे देख सकते हैं। कब तक? जब तक परीक्षाएं न हो जाए। इस बात को गहराई समझिएगा। मेरा कहने का तात्पर्य यह था कि आपने एक बार कोचिंग का फीस भरा, अगर कोर्स कंप्लीट हो गया तो भी तो भी आप उसे रिवीजन करने के लिए सारे कॉन्सेप्ट, सारे वीडियोज आपके पास पूरी तरह से सेव रहेंगे तब तक के लिए जब तक परीक्षा संपन्न न हो जाए। अगर परीक्षा सात जुलाई के आगे भी जाती है तो तब तक पढ़ाया जाएगा जब तक आपकी परीक्षा पूरी तरह से संपन्न न हो जाए। और एक छोटी सी मामूली शुल्क पर इसके लिए आपको विशेष जानकारी करने के लिए, हाँ, और अगर नोट्स की चाहिए, क्योंकि नोट्स CTET के लिए नोट्स बेहतर नहीं होती, नोट्स का कोई मतलब नहीं होता, फिर भी हम अपने द्वारा आपको प्रयास करेंगे कि वो सारी चीजें जो टॉपिक के इतर है या कुछ ऐसे प्रैक्टिस सेट है वो आपको भी हम पीडीएफ फॉर्म में जो नोट्स है वो सारे नोट्स पीडीएफ फाइल में ही प्रोवाइड कराएंगे। हार्ड कॉपी के लिए आपको अलग से जुड़कर जो खर्च होगा वो आपको अलग से पे करना होगा। अब अगला प्रश्न उठता है कैसे six three zero six three double four three six seven पर आप व्हाट्सएप कर दीजिएगा ज्वाइन CTET लिखकर। जैसे ही ज्वाइन CTET लिखकर मैसेज करेंगे आपको पूरी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी कैसे आपको ज्वाइन करना है। दूसरी बात, कुछ लोग आप ये आरोप लगाएंगे सर आपने ऑनलाइन क्लासेस क्यों शुरू की, तो सबसे बड़ी समस्या यह है कि आप जितने से ज्यादा किराया पेमेंट कर देते हैं, हर जगह पेमेंट कर देते हैं, लेकिन यदि आप थोड़ी सी हमारी मदद कर देंगे, क्योंकि इस संस्था की अगर हम मदद करेंगे तो हमारे साथ केवल मैं अकेले नहीं हूं, मेरे साथ एक पूरी टीम है, उन टीम को मुझे बेशक मिले या ना मिले, लेकिन उनको भी कुछ हद तक देना होगा या उन तक कुछ ना कुछ पहुंचाना होगा। तो उनके लिए अगर आप कहीं ना कहीं बाहर पेमेंट करते हैं, कहीं ना कहीं देते हैं, बिना उसके आपको नहीं मिल पाती। यदि आपको लगता है सबसे कम दर पे या नाम मात्र शुल्क पे यदि आप मुझसे जुड़कर आप CTET क्वालिफाई हो सकते हैं तो आपका मोस्ट welcome है। यदि आपको लगता है, यदि लगता है कि नहीं या नहीं हो पाएगा या आपसे उचित नहीं है या ज्यादा है या व्यर्थ है, तो फिर कोई बात नहीं, बहुत सारे चैनल है, बहुत सारी किताबें हैं, हाँ उसके लिए भी मैं आपके साथ रहूंगा, बीच वीडियो आती रहेंगी, आपको प्रैक्टिस सेट पूरा प्रोवाइड किया जाएगा। हाँ, प्रैक्टिस सेट भी मेरी मार्केट में जल्द ही उपलब्ध हो जाएगी, क्योंकि मार्केट में अभी जो भी प्रैक्टिस सेट है वो प्रैक्टिस सेट परीक्षा पैटर्न पे नहीं है। हो सकता है एक आध दो हो या ना हो, लेकिन आप अगर मेरी बात का विश्वास ना हो, कमेंट करने से पहले आप एक बार जरूर जाके मार्केट से कोई प्रैक्टिस सेट उठाइएगा, पिछले पांच वर्षों को पेपर उठाइएगा, दोनों को कंपेयर करिएगा, फिर आप बताइएगा क्या जो मार्केट में प्रैक्टिस सेट है क्या वैसा प्रश्न परीक्षा में पूछे गए हैं या जो मार्केट में सिलेबस उपलब्ध है, सिलेबस की किताबें उपलब्ध हैं, क्या ऐसे प्रश्न परीक्षा में आए हैं? उसके लिए आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। वो प्रैक्टिस कैसे करनी है मैं आपके साथ हूं, मैं आपको बताऊंगा। अब आते हैं लैंग्वेज फर्स्ट और सेकंड की बात करते हैं। अमूमन हमारे संपर्क में यदि आप हैं या आपके संपर्क में कोई बात, कोई व्यक्ति हो तो तीन लैंग्वेज ही रखेंगे। वो वो रख सकते हैं, एक इंग्लिश, हिंदी और संस्कृत, या तीन लैंग्वेज ही रखेंगे। कौन कौन? इंग्लिश, हिंदी और संस्कृत। इन सभी के 30-30 नंबर के आएंगे, लेकिन मैंने पहले बता दिया 15-15 नंबर के इनकी क्या आएंगी, शिक्षण शास्त्र या शिक्षण विधियां आएंगी। मतलब शिक्षण विधि के साथ साथ सारे मैटर मिलाकर, शिक्षण विधि तो मान लीजिए 2 से 3 नंबर के आते हैं, तो मिलाकर यहां से आपके 30 नंबर के प्रश्न होंगे। आपको दो लैंग्वेज चूज करना है, इसमें से कोई दो लैंग्वेज संभवतः आप चूज करेंगे यदि आप उत्तर भारतीय हैं या उत्तर, उत्तर भारतीय हिंदी राज्य से आप जुड़े हुए हैं, तो ज्यादातर हिंदी ज्यादातर लोग कंपलसरी रखेंगे। तो हिंदी की पहले बात कर लेते हैं। हिंदी में 30 में 15 शिक्षा शास्त्र हो गए, 15 में दो पार्ट होंगे इस सभी के। एक काम करते हैं, सभी की बात करते हैं ना, क्योंकि जो चीजें सभी के साथ है तो क्या एक एक के साथ बात करें। देखिए इन सभी के साथ इस 15 में इनके दो पार्ट होंगे। पहला पार्ट क्या होगा? पहला पार्ट होगा आ, जैसे प्रोज पोएट्री की बात करेंगे इंग्लिश में, संस्कृत और इसमें पद्यांश और गद्यांश की बात करेंगे तो 9 नंबर के गद्यांश आएंगे, 9 नंबर के गद्यांश और ये इन, इनके मार्क्स हो जाएंगे 9। 6 नंबर के आएंगे पद्यांश, जिसे आप तो आप कोई भी लैंग्वेज रखेंगे 6, माने दोनों मिलाकर आपको कितने नंबर के 15 मार्क्स, 15 मार्क्स के आएंगे। ये नंबर पूरे पूरे सेफ हैं, माने 9 और 6 15 नंबर आपके एक भी गलत ना होंगे। खुदा न खास्ता हो सकता है कहीं गलती की वजह से आपके इन 15 माने 9 6 15 दो लैंग्वेज से सेलेक्ट करेंगे आप, इनमें से कोई दो लैंग्वेज तो रखना है, तो मतलब इस 15 गुणे 2 माने इस 30 में आप किसी भी हालत में या कहीं कंडीशन में आप 28 ला सकते हैं, क्योंकि इसमें केवल पैसेज के आधार पर ही सॉल्व करना है। और हाँ, पैसेज को सॉल्व कैसे किया जाएगा यह हम आपको क्लास में पूरा समझा के और कई पैसेजों का प्रैक्टिस करा के हम आपको इतना निपुण कर देंगे कि आप 7 जुलाई आते तक चाहे जो भी पैसेज सॉल्व करेंगे सीटेट या सीटेट संबंधित आप 15 के 15 प्रश्न सही करेंगे, क्योंकि उसमें व्याकरण नहीं होता। व्याकरण कुछ चीजें, चंद चीजें होती हैं जो आपको पढ़ाया जाएगा। और मैं ये प्रयास करूंगा कि इसकी जो ट्रिक है, इसकी जो तकनीक है पढ़ाने की, वो स्वयं मैं ही आपको पढ़ाऊंगा, क्योंकि इस परीक्षा के बाद जो समय बचा मैंने इसी में एनालिसिस करने में लगाया कि परीक्षा के प्रश्न कैसे सॉल्व किए जाते हैं, कैसे आपको कम समय में तय समय रहते ही CTET के 150 प्रश्नों के सही जवाब या सही उत्तर आप दे सकें। और यह पूरी तैयारी के साथ, अगर रणनीति के साथ अगर आप तैयारी करते हैं तो यहां पे भी 30 ये और प्लस 30 नंबर के जो इसकी शिक्षण विधियां आएंगी, हम कहते हैं 30 में अगर आपने 20 पाया तो 30 और 20 मिला के 50, 90 नंबर की उधर जो शिक्षा शास्त्र हम लोग ने पूरा कंप्लीट किया था, जोड़ा था, अगर उस 90 में 70 मिला तो 7 5 12 120।
बीस हुआ, दस नंबर और कम करते हैं, किसी भी कंडीशन में आप 110 ला सकते हैं, क्योंकि आपके पास एक लंबा समय है, मतलब अभी भी आपके पास समय है सात जुलाई तक और यह सात साल के लिए वैलिड है। बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे होंगे जो इस परीक्षा के लिए कहते होंगे सर मेरा मान्य तो नहीं है, क्या मैं परीक्षा न दूं? तो मैं आपको बता दूं कि यह परीक्षा पूरे मनोयोग के साथ दे, क्योंकि आप उत्तीर्ण होने के बाद आपके अंदर, आपके अंदर वो चीजें जागृत होती है, माने वह जिज्ञासा जागृत होती है, वह एक क्या कह सकते हैं इसको, मतलब उसके लिए शब्द ही नहीं आ रहे मेरे पास कि आप अगली परीक्षा के लिए अपने आप में बेहतर फील करते हैं। क्योंकि हो सकता है आप जब पहली बार परीक्षा देने जाए सीटेट, आपसे कोई मिस्टेक हो जाए और वह परीक्षा का नहीं होगा, नहीं समझ, गलती हो गई, आपका रिजल्ट नहीं आया तो कितनी कष्ट होगी। इसलिए अगर आपका मन नहीं है फिर भी आपको जो गलतियां करनी है इसी बार कर लीजिए, ताकि अगली बार आपको समस्याएं ना हो। क्योंकि बहुत सारे अभ्यर्थी दो हज़ार पंद्रह बैच जो था उसके साथ समस्या क्या थी, देखिए उसके साथ तीन मैच जो थे, क्वार्टर फाइनल, सेमीफाइनल, फाइनल, मतलब पहले बीटीसी का पेपर हुआ, यदि बीटीसी के पेपर में बैक लग गया तो क्वार्टर फाइनल से ही बाहर हो गया। उसके बाद अगर वो क्वालिफाई कर गया, अगला था टेट, अगर टेट में कोई सी प्रकार की गलती किया तो भी वो क्या हो गया, सेमीफाइनल से बाहर, मतलब कि अगली भर्ती में पहुंच ही नहीं पाता। अगर वो भी पास हो गया तब मिलता उसे फाइनल। फाइनल अभी तो कोर्ट में लंबित है, एम्पायर के फोर्थ एम्पायर के पास है, किंतु यह तीन ऐसे स्टेज थे, अगर किसी स्टेज में गलती तो पूरी तरह रेस से बाहर। तो रेस में बने रहने के लिए उसे पूरी तरह से तीनों मैच जीतने थे। उसी तरह आपके सामने भी हो सकता है कभी इस प्रकार के आ, समय आ जाए, इसलिए उस समय आने से पहले आप अपने आप को पहले से सेव करके रखें, माने पहले से अपने आप को इस प्रकार बना के रखें ताकि ताकि आप जब भी परीक्षा देने जाएं या जब ये परीक्षा देने का प्रयास करें तो आपके साथ जो गलती होनी हो जाए, लेकिन अगर मेरे साथ जुड़े रहेंगे तो किसी प्रकार की गलती नहीं होनी है, क्योंकि मैं आपको बाई ओएमआर पे प्रैक्टिस करवा के कैसे हमारे फिलअप किया जाएगा, लैंग्वेज कैसे चयन किया जाएगा, यदि लैंग्वेज फर्स्ट आपने चूज किया है तो मैं वैसे सबको बताऊंगा, आप तक भी यह बात पहुंचेगी, ताकि आप सभी किसी प्रकार की कोई गलती ना करें और इस बार आसानी के साथ सीटेट पास करें, क्योंकि सीटेट में रट्टा नहीं मारना है, केवल कॉन्सेप्ट को समझना है और इसके लिए पढ़ाने का तरीका सबसे अलग है। ये पूरी कहानी की तरह पढ़ाया जाएगा। एक से दो दिन आपको पहले बोरियत महसूस होगी, उसके बाद वास्तव में आपको इतना मजा आएगा सीटेट पढ़ने में, क्योंकि वास्तव में मजेदार है ही, क्योंकि यहाँ रट्टा नहीं मारना है। जिन अभ्यर्थियों को याद करने में समस्या आती है, या ऐसे बहुत सारे अभ्यर्थी हैं जिनको गणित, पर्यावरण, इन दो विषयों में समस्या उत्पन्न होती है, या संस्कृत में जहां आपको याद करने पड़ते हैं, हिंदी में ग्रामर, तो यहाँ ग्रामर से भी छुटकारा है, यहाँ पे मैथ से भी छुटकारा है, यहाँ पे पर्यावरण के कॉन्सेप्ट भी नहीं पढ़ने, आपको केवल केवल अपने स्वविवेक का इस्तेमाल करना है और यह प्रयास करना है कि आपको इस बार सीटेट में 120 प्लस करना है। 120 प्लस का टारगेट लेकर चलेंगे, 120 प्लस अगर नहीं भी पहुंच पाते खुदा न खास्ता 100 पार आप जरूर रहेंगे। तो सीटेट में बहुत सारे लोग अभ्यर्थी ऐसे जो कहते हैं बहुत टफ है, वास्तव में CTET को टफ लोगों ने कह दिया, क्योंकि जो टीचर पढ़ाते हैं एसएससी रेलवे बैंकिंग वही पढ़ाने आते हैं, लेखपाल की मैथ वही आते हैं, CTET की पढ़ाते हैं। अगर उन्होंने CTET कोई परीक्षा दी नहीं है तो कैसे पढ़ा लेंगे? आप कल्पना करिए, आपका आंख में समस्या हो तो क्या हड्डी के डॉक्टर दिखाने जाएंगे? नहीं, आप आंख के डॉक्टर दिखाने जाएंगे। लेकिन हमारे यहाँ क्या है, ऐसे कोचिंग संस्थान जिनके यहाँ कभी कोई भी बैच चलती थी, जैसे CTET आएगा CTET का बैच बोर्ड लग जाएगा, CTET की क्लासेज उपलब्ध है, शिक्षक भर्ती शिक्षक भर्ती क्लासेज उपलब्ध है, पुलिस पुलिस की क्लासेज उपलब्ध है। तो इस प्रकार के उनके पास हो सकता है उस अनुभव के टीचर ना हो, फिर भी वो अपने आप बैनर तुरंत चेंज कर देते हैं। लेकिन हम आप यह सोच के जाते हैं कि यहाँ अध्यापक सही पढ़ा रहा है और सही पढ़ाते भी हैं। लेकिन आप ये समझ लीजिए, अगर आंख की समस्या आपको है क्या पैर के डॉक्टर को दिखाने जाएंगे? नहीं जाएंगे। आंख की समस्या हो तो आंख के डॉक्टर के पास ही जाना उचित है, क्योंकि वह सही मार्गदर्शन कर सकता है। हमारे यहाँ जो दो धुरंधर बल्लेबाज आए हैं वो चार चार CTET पास हैं विथ मार्कशीट। आप उनसे मिल लीजिएगा, आपको दिखाएंगे चार बार से कंटिन्यू आज के जो बैट्समैन थे और jyoti mam, ये सब चार बार से कंटिन्यू CTET क्वालिफाई हो रहे हैं। तो उनके पास एक लंबा अनुभव है और उनका सब्जेक्ट भी है, वो आपके लिए किताबें भी लिख रहे हैं और हम भी लिख रहे हैं। जल्दी मार्च तक आते आते आपको हमारी किताबें उपलब्ध हो जाएंगी, क्योंकि प्रैक्टिस सेट से आप सबसे ज्यादा स्कोर कर सकते हैं, वो भी प्रैक्टिस सेट जब पूरी तरह से CTET पैटर्न पर आधारित होगी तब, अन्यथा उसमें भी आपके लिए समस्या होगी। और इस वीडियो को आप अपने सभी दोस्तों तक भेज दीजिएगा, हो सकता है यह आपके लिए बेहतर ना हो, हो सकता है उन बहनों के लिए यह काम हो जाए जो घर में बैठी हैं, जिनके लिए कोचिंग जाने नहीं दिया जाता या कोचिंग उनके लिए समस्या है या उनके यहाँ कोचिंग दूर है, तब उनके लिए हो सकता है यह वीडियो काफी मददगार हो जाए। इसलिए आप सभी से मेरी एक रिक्वेस्ट है, यदि आप ऑनलाइन क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं तो 6306344367 पर ज्वाइन CTET लिखकर मैं व्हाट्सएप कर दीजिएगा। अन्य कोई जानकारी के लिए आप कॉल कर सकते हैं, लेकिन व्हाट्सएप करिएगा कि हो सकता है कुछ दिन बाद कॉल आपका अटेंड न कर किया जा सके। बाकी चीजें आपको अलग से नंबर प्रोवाइड किया जाएगा आपको किसी भी समस्या के समाधान के लिए। और आप यदि आप ज्वाइन नहीं करना चाहते ऑनलाइन क्लासेस तो आप Telegram ऐप इंस्टॉल करिएगा, सर्च करिएगा durgesh sir, बिना स्पेस दिए D U R G E S H S I R, Durgesh sir search करेंगे, आपके सामने आएगा E-Learning With Durgesh, E-Learning With with Durgesh. जैसे ज्वाइन करेंगे आप ज्वाइन कर लीजिएगा। और साथ ही Facebook page E-Learning With Durgesh से डिस्क्रिप्शन में दोनों के लिंक दिए गए हैं। और आप, आप प्रयास कीजिएगा, अगर वास्तव में आपको CTET क्वालिफाई करना है आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं, आपका मोस्ट वेलकम है। और यह एडमिशन प्रक्रिया 15 फरवरी से प्रारंभ होगी और यह तब तक चलती रहेगी जब तक आप अनुमति नहीं देंगे कि एडमिशन बंद कर दिया जाए। कि हो सकता है आपको समझ लेट से आए, हो सकता है यह बात आपको बाद में विदित हो कि वास्तव में आपको मेरे से जुड़ना चाहिए या मेरे साथ जुड़कर आपको CTET की तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि ये कंपटीशन दौर है, आपका मोस्ट वेलकम है। हाँ, गरीब अभ्यर्थी के लिए या ऐसे अभ्यर्थी जो उस योग्य नहीं है कि वह पर किसी संस्थान में एडमिशन ले सके या ऐसी कंडीशन उनकी जो पे नहीं कर सकते। तो मैं चाहूंगा कि किसी व्यक्ति विशेष या कोई व्यक्ति हो, पैसे की वजह से किसी की पढ़ाई अवरुद्ध न होने पाए, ऐसे अभ्यर्थियों की भी हम मौका देंगे और एक छोटा सा टेस्ट कराएंगे और टेस्ट के आधार पर, क्योंकि ऐसे अभ्यर्थी वास्तव में पढ़ना चाहते हैं, उनका भी हमारी संस्था में मोस्ट वेलकम है। लेकिन इस बात का सभी लोग मजाक ना बनाएंगे। कारण यह है कि जिस समय मैं ये कहता हूं कि गरीब अभ्यर्थी के लिए हमारे यहाँ किस प्रकार की समस्या का समाधान होगा, तो सारे अभ्यर्थी ये कहते हैं मैं गरीब हूं। सौ कॉल आते हैं, सौ में से निन्यानवे लोग कहते हैं मैं गरीब हूं। इस प्रकार वास्तव में उस व्यक्ति को जिसको मैं लाभ देना चाहता हूं न देकर अन्य व्यक्ति को लाभ मिल पाता है, फिर बाद में मुझे अपने बात कहे बात से भी मुझे समझौता करना पड़ जाता है। इसलिए आप सभी समझदार हैं, इसलिए आप अपने करियर की जब बात आएगी तो वहां पर आप अपना दिमाग न लगा के कुछ हद तक यह सोचिएगा आप मेरी मदद करें, क्योंकि इस संस्था को चलाने के लिए कुछ अगर आप मदद नहीं करें, क्योंकि आपको पांच महीने क्लासेस चलेंगी, पांच महीने पूरा फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून और 6 जुलाई तक आपको उपलब्ध कराई जाएगी वीडियोज। वैसे आपकी क्लासेस ढाई महीने में खत्म हो जाएगी, दो महीने में, लेकिन फिर भी आपको कंटिन्यूस कुछ न कुछ वीडियोज आपको उपलब्ध कराएंगे ताकि परीक्षा में आपकी रेगुलरिटी बनी रहे और आप बेहतर अंक अर्जित करें। और सुपर टेट के लिए भी आप हमारे से जुड़े रहें ताकि आपको हम एक बेहतर अध्यापक के रूप में देख सके, या जो आपने सपना सजाया है एक अध्यापक बनने का, वह सपना जल्दी साकार हो जाए। और साथ ही साथ उन सभी अभ्यर्थी, हो सकता है ये वीडियो आपके काम करना हो, लेकिन हो सकता है बहुत सारे ऐसे बहनें होंगी जिनको घर से जाने की दिक्कत होती है, या उनकी कोचिंग दूर है, या कोचिंग से आने में रात हो जाती है, या उनके कॉलेज में समस्या है, पढ़ने जाना है, उनके लिए यह वीडियो, ये ऑनलाइन क्लासेज एक रामबाण काम करेगा, क्योंकि इसको आप जितनी बार चाहें उतनी बार देख सकते हैं। और साथ ही साथ आप जब जागेंगे तभी सवेरा, जब आप चाहेंगे आपकी कोचिंग क्लासेज आपके सामने स्टार्ट हो जाएगी। यह आपके लिए फायदा है। आप व्यस्त रहें, कहीं भी समस्या में अगर फंसे तो आपकी क्लासेज ब्रेक नहीं होंगी, आपकी क्लासेस छूटेंगी नहीं। आप जब चाहेंगे आपके सामने आपकी क्लासेस शुरू हो जाएगी, आपके सामने durgesh sir हाजिर हो जाएंगे, आपके सामने jyoti mam, अमित सर और बाकी जो भी अध्यापक है वो आपके सामने उपस्थित रहेंगे। इसलिए यह क्लासेज आपके लिए महत्वपूर्ण है। हम ये कहेंगे यदि आप कहीं और ज्वाइन करना चाहते हैं या जुड़ना चाहते हैं तो आप, हो सकता है मुझे कहना नहीं चाहिए, लेकिन आप स्वयं स्वविवेक से सोचिएगा, हो सकता है आप मेरे साथ जुड़ के आप बेहतर फील करें या आप बेहतर परिणाम की तरफ अग्रसर हो। वैसे पढ़ाते सब बेहतर है, लेकिन जरूरी ये होता है कि किसका पढ़ाई किसको समझ में आता है और कौन अकॉर्डिंग टू सिलेबस चलता है और कौन केवल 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 अपना सिलेबस पूरा करता है। ये दोनों बातें काफ़ी मायने रखती है, क्योंकि आप खुद शिक्षित हैं, समझदार हैं। बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी हैं जो प्रतिबंधी भी हैं, लेकिन ऐसे लोग से भी हम सम्मान करते हैं, क्योंकि उनके डीएनए में, उनके जीन में जो होता है वही शब्द की व्याख्या करते हैं। तो हम ये आशा करते हैं, हम ये चाहेंगे आप सब लोग भी जुड़िए और मोस्ट वेलकम है आपका। और इस वीडियो लिंक को हर अभ्यर्थी तक पहुंचाइए। हो सकता है वीडियो आपके काम का ना हो, लेकिन हो सकता है यह वीडियो किसी की जिंदगी बदल सकती है। इसलिए आप सभी साथियों को ढेर सारी शुभकामनाएं आगामी भविष्य के लिए, आगामी CTET के लिए। आप पढ़ते रहिए एनसीईआरटी। अच्छा हाँ, लैंग्वेज के लिए मैंने आपको नहीं बताया, आप लैंग्वेज के लिए इंग्लिश की रेनबो ले लीजिएगा। देखिए आ, वो भी आपके काम की। देखिए ये है आपकी कक्षा थर्ड की रेनबो, अगर आप इंग्लिश लैंग्वेज रखना चाहते हैं, क्योंकि पैसेज इसमें सशब्द मिल जाते हैं। देखिए ये इंग्लिश की है, एनसीईआरटी है, रेनबो, रेनबो के नाम से आती है। देखिए यहाँ पे लिखा होगा NCERT, National Council of Education Research and Training. तो ये देखिए कक्षा तीन की है, ये देखिए फोर्थ की है रेनबो, ये भी एनसीईआरटी की है, ये भी एनसीईआरटी, इसकी भी पीडीएफ आपको उपलब्ध करा देंगे, क्योंकि पैसेज के लिए आपको समस्या हो जाएगी, प्रोज के लिए समस्या हो जाएगी। इंग्लिश रखते हैं, संस्कृत की भी अभी किताबें इस समय है नहीं मेरे पास, संस्कृत की भी आपको उपलब्ध करा दी जाएगी, हम आपको पीडीएफ फॉर्म उपलब्ध करा देंगे, आप भी इसे पढ़ते रहिएगा, क्योंकि आपके पास समय बढ़िया है, समय ज़्यादा, इसलिए यह परीक्षा आपके लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण, क्योंकि इसके पहले जो परीक्षा होती है उसके समय कम मिलता था, इस बार समय लंबा मिला है, तो इस समय का सदुपयोग करें और अपने भविष्य की तरफ अग्रसर हो, भविष्य शिक्षक का सपना पूरा करें, क्योंकि रेस के घोड़े रेस में अच्छे लगते, खेत में नहीं। तो आप रेस के घोड़े हैं, रेस के घोड़े खेत, खेत में नहीं, कहाँ अच्छे लगते हैं, रेस में अच्छे लगते हैं। तो बस इसी के साथ आप लग जाइए, एनसीईआरटी किताबें ले लीजिए, आपको नहीं मिल पाती हैं तो हम पीडीएफ में आपको अपने इन टेलीग्राम चैनल पे आपको उपलब्ध कराएंगे। और आपके लिए ढेर सारी शुभकामनाएं, और आप खुद से भी पढ़कर यह परीक्षा क्रैक कर सकते हैं, इसलिए स्वयं से पढ़िए और स्वयं से भी पढ़ के कर सकते हैं, क्योंकि इसके लिए थॉट्स थियरी नहीं पढ़नी है, कॉन्सेप्ट को समझना है। कॉन्सेप्ट समझ में आ गया, सीटेट क्लियर। तो इसी के साथ आप सभी को पुनः हम बहुत सारी धन्यवाद देते हैं और इस वीडियो लिंक को शेयर कर दीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।